अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to Dastarkhwan. आज हम बनाएंगे white sauce pasta. हमने ये पतीले में पानी चढ़ा दिया है बॉईल होने के लिए। अब हम इसमें दो कप पास्ता डालेंगे और इसको हम अच्छे से बॉईल कर लेंगे। पास्ता बॉईल होने में दस मिनट लगता है। एक कप पास्ता हम इसमें और ऐड करेंगे। ये दो कप हो गए। साथ में हम इसमें नमक डालेंगे, हाफ टी स्पून नमक और वन टेबल स्पून तेल डालेंगे। तेल डालने से ये चिपकता नहीं है आपस में और इसको हम बीच बीच में चलाते रहेंगे जिसमें ये पतीली में चिपके ना। ये देखिए बॉयल आना शुरू हो गया है। दस मिनट हो जाएगा तो हम इसको चेक करेंगे। ये दस मिनट हो गया है बॉयल होते हुए। अब हम एक पास्ते को कट करके देख लेते हैं। ये देखिए ये हो चुका है। इसमें धागे की लाइन नहीं दिख रही है। अगर धागे जैसे एक लाइन दिखती तो वो कच्चा रहता। अब हम इसको छान लेंगे और इससे आधा कप पानी ये वाला हम ले लेंगे बाद में पास्ते में डालने के लिए। और ऊपर से हमने पानी डाल दिया जिसमें ओवर कुक ना हो। अब ये दो क्यूब हमने बटर डाला कढ़ाई में। फ्लेम हमने स्लो कर दी है। फुल फ्लेम पर बटर जलने का डर रहता है। जब ये मेल्ट हो जाएगा अच्छे से तो हम इसमें मैदा ऐड करेंगे। ये देखिए बटर मेल्ट होना शुरू हो गया है। अब हम इसमें मैदा ऐड कर लेते हैं। हम टू टेबल स्पून भर के इसमें मैदा डालेंगे। ये one table spoon one table spoon और डाला, थोड़ा सा और डालेंगे हम, लगभग हाफ टेबल स्पून, और इसको हम चलाते रहेंगे जिसमें इसमें गांठें ना पड़े, लम्स ना रहे। हम इसको बहुत ज़्यादा थिक नहीं करेंगे, नहीं तो जब दूध ऐड करते हैं तो गिठाने पड़ जाती हैं। इसी तरह हम इसको पका लेंगे अच्छी तरह से। ये देखिए ये हो चुका है।
इसको इसी तरह चलाते रहना है। आप चाहें तो तेल भी ऐड कर सकते हैं थोड़ा बहुत, जिससे ये इस तरह की कंसिस्टेंसी में रहे, बहुत थिक ना हो। अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। दो कप दूध लेंगे हम, जिस कप से हमने पास्ता लिया था उसी कप से हम दो कप दूध लेंगे। पहले हमने एक कप दूध डाला और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे जब तक इसकी गांठें अच्छे से सब घुल जाएं, अगर ज़रा भी हो तो। ये अच्छे से हमने मिक्स कर लिया। अब एक कप दूध और मिलाएंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे। इसको चलाते रहना ज़रूरी है, नहीं तो गिठाने पड़ जाती हैं। हाफ टी स्पून नमक डाला हमने और हाफ टी स्पून इसमें हम कुटी काली मिर्च डालेंगे और इसको भी मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से ये मिक्स हो जाएगा और थोड़ा ये थिक हो जाए। इसको चलाते रहिए लगातार। अब हम इसकी कंसिस्टेंसी चेक करेंगे। ये थिक हो चुका है थोड़ा, हमको ऐसे ही चाहिए था, ये देखिए। और इसमें हम थोड़ा सा बाद में पानी ऐड करेंगे। ये हमने एक पैन चढ़ाया, उसमें एक टेबल स्पून तेल डाल दिया है और वन टीस्पून बारीक कटा लहसुन डाल दिया है और इसको थोड़ी देर चलाएंगे। ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है इसे, बस इसका थोड़ा सा कच्चापन ख़त्म हो जाए और ये सॉफ्ट हो जाए, इतना ही इसे हम पकाएंगे। अब ये लहसुन हमारा हो चुका, हम इसमें प्याज डाल देंगे। हाफ कप प्याज है ये डाइस में कटी हुई, इसको भी हम थोड़ी देर चला लेंगे। किसी भी सब्ज़ी को हम ज़्यादा नहीं पकाएंगे, हल्का सा इसमें क्रंच रहे इतना ही पकाना है हमें। अब हम कॉर्न ऐड करेंगे। हाफ कप कॉर्न है, सारी सब्जियां हाफ हाफ कप है। इसको भी डालकर हम चला लेंगे। कॉर्न हो जाएगा थोड़ा, तब हम इसमें गाजर डालेंगे। ये देखिए कॉर्न भी हो चुका है, गाजर डाल देते हैं अब। सबसे आखिर में हम शिमला मिर्च डालेंगे, क्योंकि शिमला मिर्च बहुत जल्दी सॉफ्ट होती है। ये देखिए गाजर भी हो चुकी है। अब हम शिमला मिर्च ऐड कर देते हैं।
शिमला मिर्च भी डाल के हम कुछ सेकंड चला लेंगे। इस तरह से सारी सब्ज़ियाँ मिक्स हो गई हैं। अब हम इसमें डालेंगे कुटी काली मिर्च हाफ टी स्पून। हाफ टी स्पून से थोड़ा कम हम नमक डालेंगे, क्योंकि पास्ता बॉईल करते वक्त भी नमक डाला है और सॉस में भी नमक है, और थोड़ा चीज़ ऐड करेंगे तो उसमें भी नमक होता है। अब हमने इसको मिक्स कर लिया। अब हम इसमें half teaspoon chilli flakes, half teaspoon oregano डालेंगे और उसको भी मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, सब हमने डाल दिया है मसाले। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये सारे सब्ज़ी मसाले हमारे मिक्स मिक्स हो चुके हैं। अब ये इसमें हमने पानी डाल दिया जो पास्ते का निकाला था, हाफ कप निकाला था पर थोड़ा ही डाला है, और इसको चला लेंगे। फ्लेम हमने मीडियम स्लो रखी है। अब पास्ता ऐड कर दिया, इसको अच्छे से मिक्स हो जाने देंगे सॉस में, ये इस तरह से। और फिर हम अपनी सब्जियां ऐड करेंगे। ये देखिए कितना क्रीमी दिख रहा है ये अभी से ही। अब हम सब्जियां ऐड कर देते हैं, सारी सब्जियां डाल देंगे और कुछ सेकंड इसको मिक्स करके चलाएंगे। ये सारी सब्जियां मिक्स हो गई हैं। अब हम इसमें चीज़ डालेंगे। चीज़ को हमने ग्रेट करके रख लिया था, चीज़ भी हाफ कप है, इसको भी हम ऐड कर देते हैं और अच्छे से चला लेंगे इसको। पास्ता गर्म है, चीज़ अभी मेल्ट होगी। ये देखिए चीज़ मेल्ट होना शुरू हो गई है।
अब हम इसमें मलाई डालेंगे, दो टेबल स्पून भर के मलाई डालना है हमें। और अगर आपके पास चीज़ ना हो, क्रीम ना हो तो आप मलाई डालिए, बहुत क्रीमी पास्ता बनता है, टेस्ट भी बहुत बेहतरीन होता है और इसका कलर भी। ये हमने मलाई ऐड कर दी और इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये चीज़ी पास्ता, चीज़ी मलाई पास्ता बहुत अच्छा लगता है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। अब ये हमारा सब मिक्स हो चुका है, पास्ता हमारा बनकर तैयार है। ये खाने में बहुत बेहतरीन white sauce pasta है, आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए, ये थोड़ा पककर हल्का सा गाढ़ा हुआ है, हमको ऐसे ही चाहिए था। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी और ये कितना क्रीमी दिख रहा है। अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे और ऊपर से हम ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स स्प्रिंकल करेंगे। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलें।